रामबक्तों का राममंदिर के लिए इंतिजार अब बहुत ज़्यादा लंबा नहीं है। मंदिर निर्माण में तीन तरह के अलग अलग पत्थरों का प्रयोग किया जाएगा। परकोटा निर्माण में लगेंगे विशेश पत्थर मंदिर निर्माण में श्रमदान की जरूरत नहीं है। श्रीराम जन्मबूमी मंदिर निर्माण स्वमीती की दो देवसी बैठक अयोध्या में होने जा रही है। 13 और 14 जून को समीती की बैठक अपराहन तीन वजे से सरकिट हाउस फैजाबाद में होगी। श्रीराम जन्मबूमी मंदिर निर्माण समीती के अध्यक्ष निपेंद मिश्र 12 जून की देर शाम तक अयोध्या पहुंच जाएंगे। वो दो दिन अध्यक अयोध्या में रहकर मंदिर निर्माण की प्रगर्दी की समीक्षा करने के साथ साथ भावी योजनाओं पर भी मंधन करेंगे। कि चार सो फिट लंबा तीन फिट तीन सो फिट चोड़े छेत्र में लगभग मैं गया तो नहीं हूं लेकिन हो सकता है छे लेयर अब तक पड़किती है छे लेयर कार्थ होता है साथ इंच अर्था कम से कम पांच फिट तक या उससे वेधिक उपर आ चुके होंगे। दो शिफ्ट में 24 घंटे काम चलना है शिफ्ट बदलती है तो मैं पावर बदल जाती है शिफ्ट बदलती है तब मैं पावर बदल जाती है रामभक्त को बड़ी इच्छा है कि वह भी मंदिर निर्मान तुझ है अपने आखों से देख सकें तो अब तो खुदाई का काम कंप्लीट हो गया है बचा है अब उसको भरने का तो क्या ऐसा संभव है कि उसको देख सकते हैं अभी तो नहीं है अबी नहीं है अभी संभव नहीं है सरी कब संभव होगा यह क्या भविश्य के बार मैं तो भविश्य वक्ता नहीं है कि बहुत सारे ऐसे लांबख्त हैं सर वो अपना स्रम्दान भी करना चाहते हैं उसकी कोई संभावना नहीं है मैं उनसे हाथ जोड़कर छमा चाहता हूं अपने गाउं महले में कोई अच्छा काम करो श्रम्दान करो भगवान को समर्पित कर दो अब बुसरे जो प्लिंट के लिए जो लाल पत्थर आएंगे मिर्जापुर से तो सर वो मिर्जापुर की पत्थर है उसको कितना बड़ा पत्थर होगा अभी यह सब तक्नीकी बाते अभी आएंगे अब आएंगे आया नहीं तो जब आएंगे तो इसका डाइमेंशन लंबाई चौड़ाई मोटाई हो जाएगी उसको क्या है उसको करना तो उनका काम है वो केवल हमें बता देंगे हमने इतना डामेंशन केज जाएगा कितना पत्थरि यूज हो जाएगा एक दम कुछ कुभी कहना बहुत कथे हैं लग एक तर अपना है कि नलग लग प्रकार का पत्खर होगा तो कंसा कम है कि नोगे चार-चार लाग कुभी खुटा सकता है अभी कुछ यह सब आकलन है अप्रिम तो आखलन है पेपर वर ख़ड़ होगा अब जैसे प्लिंद बन गए प्लिंद बनने के बाद तो जो त्रीन प्त्र है रायोथान का बन सी पालग वह बहुत अभी समय लगी कि प्लिंथ में तो मेज़ापूर के पथर लगने है अब यह पतर प्लिंथ पत्खर के पत्खर हो परकोटा अब कोई तीसरा पत्थर से जोगी कि अधिया करना बाते चलना इसे पहले पहले है अब पत्थर से बने गवार गया कि अधिया में होती है तो दो महिने में दो बार दिलने भी होती है ऑनलाइन भी होती है आप मैं ऑनलाइन जाता हूं कभी कभी इस तरह के कामों में कांटीनुवस फॉलॉप पुता रहता है को एक आदमी काम नहीं कर रहा है कि यह इतने महत्यका कारे है कि इसमें काटा बीन वाल वेल लार्शन टूबरी हुई है तो हम भी इन वह इसले छोटे-छोटे बिंदुओं पर बात्चीप चलती रहती है ऑनलाइन भी चलती है दिल्ली में इखटे भी होते हैं अब निर्पेन जी आपको मालूम है आते हैं दो मेने आते हैं तो सब को सामुही के लिए मिलते हैं अकले के लिए मिलते हैं साइट सर्वेवी करते हैं यह को पहली बार को भी हो रहा है मुझे तो लगता है कि एक साल में साथ आध बारा कि लिए आते हैं हमाल नहींस आते हैं तो दिन वरका मुझे करते हैं